हेलो एवरिवन वेलकम बैक टू माई चैनल इस वीडियो में बात करेंगे हर्याना स्टाफ सेलेक्शन कमिशन से रिगार्डिंग और आपकी एसाई और फीमेल और फीमेल कॉंस्टेबल जैसा कि आपको पता है कि आपके पीम्टी की डेट आ गई है और आपके अड्मिट कार् मतलब 10 माक्स आपको यहां पर किसीज के मिलेंगे सबसे पहले एसाब इस्पेक्टर के लिए मैक्सिमुम 7 माक्स 4 माक्स फोर दा कैंडिडेट जो हाइयर एजुकेशन है जिसकी ग्रेजुएशन है ला कंप्यूटर इंजिनेरिंग साइंस फोरेंसिक मैशन फोरेंसिक साइं साइंस पॉलिस साइंस एंड क्रेमिनलोजी में और उसके बाद आपका यहां पर एंसी सी सर्टिफिकेट मैक्सिमुम 3 नंबर तो आपको लेके जाना होगा और एबी सी लेवल का है तो वो डेफर करता है कि एक नंबर मिलेगा दो मिलेगा तीन मिलेगा फिर उसके बाद अप्लिकेंट नोर निपरसन फ्रॉम अमंग एस अप्लिकेंट फाद मतलग घर में कोई सरकारी नोकरी नहीं है या फिर वही कोई विड़ो है विड़ो के बिहाफ पे उन्होंने या पर एप्लाई किया है या पिर पहला या भी आप दूसरे बच्चे हो आप अपने घर पे यह सब फिर यहां पर पांच मार्ट मिलेंगे विमुक्त जाती वाली को जो टपरी वास जाती होती है और 8 मार्ट मिलेंगे आपके एक्स्पिरियेंस के वन मतलब वन हाफ 0.5 मार्ट मिलता है पर इची यहां पर देगो प्रोवाइड नो एप्लिकेंट विल भी गिवन मोर से ज्यादा नहीं होंगे क्लेम ओफ रिजर्वेशन कर रखा है तो आपको यहां पर लेके जाना पड़ेगा अपना सर्टिफिकेट और सोशियो क्रिटेरिया इफैनी शैल बी डैमिसीबल तूडा केंडिडेट ऑफ हरियाना डॉमिसाल उनली जो लोग हरियाना से बिलाउं और A11 यह मैं आपको दिखा दूँगी यह आपको बनवाना है विडियो सार्टिफिकेट आपका तैसिलदार से रेफर होना चाहिए और विमुक्त जाती वाला भी आपका यहां पर तैसिलदार से इशू होना चाहिए एक कंसर्ण अपॉइटनिंग अथियोरिटी से इशू यह आपको यहां पर डिटेल डालनी होंगी अपनी सारे सर्टिफिकेट की वह मैं यहां पर वीडियो में बता ही चुकी हूँ क्लेम ओफ रिजर्वेशन बैनिफिट रिलक्षेशन का यहां पर आपको डालना होगा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपका जब आप स्क्रूटिनी फिल कर रहे हों तो उसके बाद यहां पर देखते हैं कि और आपको क्या-क्या लेके जाना है यहां पर आपको 10-12 की मार्क घशरक्या लेकर जाना है अगर आपके पास हाईयर डिग्री है तो वो लेकर जानी है अपना अप्लिकेशन फोर्म लेकर जाना है अपना एडिमिट कार्ड लेकर जाना है द्क कंडिडेट विट्वर्द certificate from board and which are not recognized by haryana government will not be eligible candidate having degrees diploma degree diploma certificate from board ये अच्छा मतलब जो आपका certificate वगरा बनता है भई आपकी category wise और reservation का तो वो आपका haryana government से ही authorized होना चाहिए ये चीज लिखी हुई है और ये सारे document आपको upload करने है scanned copy of essential academic qualification matriculation जो आपकी दस्वें की mark sheet है उसमें date of birth होती है scanned copy SCVC है तो application form जब upload करना है उसके time पे है और document अच्छा यहां पे देखिए scrutiny of document ओके यहां पे देखिए भई अगर आपके माल लो कि आपने application form में उस time पे नहीं डाली थी higher degree की चीज और आप scrutiny भरते वक डाल रहे हो तो कोई फाइदा नहीं होने वाला है क्योंकि इन्होंने मना कर दिया है जब आपने application form भरा उस time पे जो चीज आपके पास थी सिर्फ उन यहीं चीज को consider किया जाएगा बाकी consider नहीं किया जाएगा अब देखते हैं आपर female constable का female constable का यहां पर बात करें तो भई पहले आपका PMT होगा फिर आपका scrutiny होगा मतलब आपका DV होगा sorry constable के लिए यहां पर education के 7 marks मिलेंगे अगर आपने graduation की है तो 4 marks उसके अगर आपने PG की है तो 3 marks उसके और आपको यह लेके जानी है अपनी donor degree NCC certificate तो वैरी करता है पर grade ABC है तो एक दो तीन marks मिलेंगे आपको candidate should have passed higher degree up to cut off date जब आपकी यह नोटिफिकेशन जारी हुई थी उस time तक का आपके पास graduation या पीजी होना चाहिए अगर आपने इसके recruitment के बाद आपकी पीजी complete हुए या यूजी complete हुए तो marks नहीं मिलेंगे बाकी वही क्रिटेरिया मैंने आपको पिछली बार भी इस अभी थोड़ी देर पहले जब SI का notice पड़ा था तो उसमें बताया था घर में सरकारी नौकरी नहीं है विड़ो के बेस पर फॉर्म फिल क्या है पहले या दूसरे बच्चे हो पिता जी की उमर 42 साल से प कि सर्टिफाइड इशू बाई कॉंपनेंट अथोरिटी एन एक्च्चर एवन आपका विड़ो का सर्टिफिकेट नाइब तसिल्दार से इशू होना चाहिए विमुक जाती से हो या फिर आप यहां पे देखिए एक्स्पिरियेंस सर्टिफिकेट इशूड बाइदा कंसर अगर आपने रिजर्वेशन लिया है तो वह सर्टिफिकेट आपको डालना है कोटा रिजर्व और बाकी मैं आपको दिखा देती हूं अनेक्चर यहां पे क्या है यह बाकी आपकी इंस्रुक्शन्स हैं यह आपका अनेक्चर वन है जिनके फादर डाइड है उनको यहां प आपके दो विटनेस के सिगनेचर होंगे उपरनाय तसिल्दार से इशू होगा वेरिफिकेशन में यह आपका डाला जाएगा और सिगनेचर विद दा सील ओफ मेंबर पंच्रायत या काउंसलर या मले एंप आपका विलेज का यहां पे लिखा जाएगा यह वेरिफाई करे कि उसके बाद देखिए उसके बाद देखिए यह एपलिकेशन फोर्म है विडियो सर्टिफिकेट अगर किसी ने विडियो के बेस पे अपलाई किया है तो उसको यहां पे तैसिल्दार या नाई तैसिल्दार से सिर्टिफाइड कराना पड़ेगा आपके सिगनेचर होंग और यह बनवा लीजिए का भी तहसिल से ठीक है डिवी के टाइम पे लेके जाना है यह वेरिफिकेशन मोड है आपका और उसके बाद यह वीडियो का सर्टिफिकेट सारा डिटेल्स यहां पर डाला जाएगा यह एक्सपिरियंस का सर्टिफिकेट है जिन लोगों ने एक्सप मतलब आपके सिगनेचर होंगे यहां पर अंडर्टेकिंग फॉम वाले की तो मैंने वीडियो भी बना रखे है तो आपको यह चीजे लेके जानी है क्या क्या एक बार रिवाइस कर लेते हैं 10 और प्लस 2 की माक्षीट हाइयर डिग्री यूजी या पीजी है आपका अपका आपका एडमिट गार्ड आपके सारे कास्ट कार्टीफिकेट अरिजनल अगर आपने खिले मेशन का क्वेट अपने अपने फोतो और बाकि ये एक्स्ता माक्स मिलने तो एस सब अपको फिल करने इस्क्रूटेनी टाइम पर आपको लेकर गर चैकोंगे और बाकि मैंने बता